Samar experiment.
Friends आज इस video में एक मटके के साथ मिट्टी का घड़ा कहते हो, उसका fridge बनाएंगे प्लस एक water cooler भी बनाएंगे। और यकीन मानिए मेरे दोस्त हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुल आइडिया है, बहुत ही काम आने वाला है। तो प्लीज़ video कंप्लीट देखिए, काफ़ी video इंटरेस्टिंग होने वाली है। Hello friends, मेरा नाम है Samar, Samar experiment YouTube channel में आपका स्वागत है। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक चिकना घड़ा ले लिया है, आप देख सकते हो इसे मैंने उल्टा कर दिया है और यहाँ पर मैं एक शेप में कट करने वाला हूँ। अप्रोक्स 40 बाई 40 एम एम का मैं इसमें से पीस कट करने वाला हूँ। तो यहाँ पर मैंने एक स्क्रू ड्राइवर ले लिया है मार्किंग करने के लिए, आप कोई पेंसिल या कोई भी स्केच ले सकते हो। और सबसे पहले फ्रेंड्स मैं इसमें होल करता हूँ। अब मेरे दोस्त यहाँ पर आपको बहुत ध्यान से होल करना है, इसमें नज़र हटते ही एक मैं आपको मुहावरा सुना देता हूँ कि नज़र हटी तो घड़ा टूटी, सिंपल सी बात है, ठीक लगा होगा। तो आप देख सकते हो फ्रेंड्स यहाँ पर आरी तो नहीं जा सकती जो हमारी एक्सा है, तो उसका मैंने ब्लेड निकाल दिया है और इस तरह से ब्लेड से मैं कट कर दूंगा। तो काफ़ी सारी मैं आपको नॉलेज दूंगा, video बने रहिए मेरे दोस्त। तो आप इस तरीके से मैं कट करके यहाँ से पीस निकाल लूँगा। तो फ्रेंड देखिए ऐसे ही लोग झाँकते हैं घर में, जैसे कि मैं झाँक रहा हूँ, ऐसे नहीं झाँकना चाहिए, बहुत गंदा लगता है। तो चलिए मैं हटा लेता हूँ यहाँ से। अब मेरे दोस्त यहाँ पर मैं बारह वोल्ट छः एम्पेयर का, मतलब ठीक नहीं है ये, मैं छः ही बोला है, छः एम्पेयर का peltier module use करने वाला हूँ, जो कि एक सौ पचास एक सौ साठ रुपये का मिल जाता है मार्केट में। और इसका हॉट एरिया और कूल एरिया मैंने आपको दिखा दिया था। तो आपको एक समर यार ये तो तूने पहले भी दिखा दिया था मेरे फ्रेंड्स, आज मैं आपको इसमें टेस्ट करके दिखाऊंगा बिल्कुल लाइव कि किस तरह से वर्क कर रहा है, ये कितना टेम्परेचर डाउन जा रहा है इसका। बाकी मैंने आपको नहीं दिखाया होगा। तो काफ़ी हैवी हीट है, जो ओल्ड रिपेयरिंग शॉप होती है कंप्यूटर की या लैपटॉप की, वहाँ से मैंने परचेस की थी, अप्रॉक्स सौ रुपये की आपको मिल जाएगी। तो जो नंबर वाला एरिया है आपको ऊपर रखना है और जो प्लान है फ्रेंड्स वो आपको हीट सिंक से लगा कर रखना है। तो देख सकते हो काफ़ी हैवी हीट सिंक है मेरे दोस्त, आपको हैवी हीट सिंक ही लेनी है। जिसका हीट एरिया होता है आप उसे जितना ठंडा रखोगे उतने अच्छे आपको cooling देगा। तो देख सकते हो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं आपको लाइव टेस्ट करके दिखा रहा हूँ कितना टेम्परेचर इसका डाउन चला जाता है। तो तीस पॉइंट आठ अभी डिग्री टेम्परेचर है। तो देखते हो फ्रेंड जिस तरीके से लोगों की सोच गिर रही है, नजर गिर रही है, नजरें गिर रहा है, उससे भी ज़्यादा तेज यहाँ का टेम्परेचर गिर रहा है। पता नहीं ये लाइन मैंने यहाँ क्यों बोल दी। तो चले फ्रेंड्स अपने टॉपिक पर चलते हैं। तो दोस्तों देखा आपने काफ़ी स्पीड से यहाँ पे कि टेम्परेचर गिरा और मैंने काफ़ी फास्ट स्पीड कर रखी video की, क्योंकि वरना बहुत ज़्यादा आपका टाइम वेस्ट होगा, video काफ़ी लंबी हो जाएगी। तो देख सकते हो जो हमारा कूलिंग एरिया है, सरफेस जो है कि peltier module की, ड्रॉपलेट्स जो छोटे छोटे आपको बूंदे दिख रहे हैं फ्रेंड्स, इसका इंडिकेट है, सिंबल है कि यहाँ पे काफ़ी ही यानी कि सॉरी कूलिंग एरिया हो चुका है। तो देखो यहाँ पर आइस भी जम चुकी है, आप देख सकते हो यहाँ पर छोटे से आपको पीस दिखाई दे रहा होगा, मैं काफ़ी जूम करके आपको दिखा रहा हूँ। तो आपको फ्रेंड इससे किस तरह से मदद लेनी है, किस तरह से आपको काम करना है, इस वीडियो आपको बताता रहूंगा, तो video मेरे साथ बने रहिए। तो देख सकते हो फ्रेंड्स यहाँ पर जो फैन है उसका जो येलो वायर है और हमारा peltier module का जो रेड वायर है, इसको हमने एक साथ कनेक्ट कर लिया है और दोनों जो ब्लैक वायर है वो एक साथ कनेक्ट कर लिए हैं, ठीक है। तो इसमें कनेक्शन में तो कोई बड़ी बात है नहीं, आप इजीली कर लोगे। बस आपको सप्लाई कौन सी देनी है, कितने एम्पियर का आपको सप्लाई देनी है, किस तरह से वर्क करता है, तो मेरे साथ बने रहिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हो पहले मैंने कट कर लिया था। अब जो यहाँ पर पहले जो हमारा नंबर वाला एरिया होता है peltier module का, ये वाला आप देख सकते हो, इसे हमें अंदर के साइड रखना है, क्योंकि फ्रेंड्स यही सारा काम करने वाला है। अब आप इसका water cooler कैसे बनाएंगे, आप इसकी fridge कैसे बनाएंगे, ये भी मैं आपको video बनाऊंगा बताऊंगा। तो देखिए यहाँ पर वायर के लिए मैंने अलग से एक स्पेस कर दिया था, इससे हमारा वायर अड़े नहीं। तो फ्रेंड्स ये अंदर का एरिया है हमारे घड़े का, जो कि हमने चिकना घड़ा लिया था। तो देखिए मैं लाइट बनकर आपको दिखा रहा हूँ। अब ये थोड़ा थोड़ा आपको दिख रहा होगा, थोड़ा साइड में स्पेस है, तो फ्रेंड्स ये थोड़ा सा स्पेस होना भी चाहिए, क्योंकि हमें बोन टाइट या एल टाइट जो होती है वो हम यूज़ करने वाले हैं। और भी कोई भी यहाँ पर जो ग्लो का वो काम नहीं करने वाला, या आप एम सील का भी यूज़ कर सकते हो। जो एम सी मिलती है, आप पाइप फिटिंग शॉप पर आपको टेन रुपीज़ की ईजिली मिल जाएगी। ये भी आपको बीस तीस की मिल जाती है, इतनी कॉस्टली नहीं पड़ती। तो इन दोनों को मिला देता हूँ आसानी से और बहुत आसानी से लग भी जाती है। लगाना फ्रेंड्स काफ़ी ईजी है, आपको पेल्टी मोटर के चारों तरफ अच्छे से लगा लेना है। बेफिक्र रहिए, थोड़ा ज़्यादा चाहे लग जाएगा, लेकिन फ्रेंड्स काम हंड्रेड परसेंट आपका होगा। तो इस तरह से आपको आसान से घड़े को रख देना है इसके ऊपर और ये होगा आपका काम। लेकिन फ्रेंड्स अभी लीकेज होने का खतरा है इसमें, तो लीकेज को अच्छी तरह से बंद करने के लिए पहले तो फ्रेंड्स आपको ये देखना है कि मटका आपका बैलेंस है या नहीं है। फ्रेंड्स अगर बैलेंस नहीं होगा तो गिर कर टूट जाएगा, इसलिए क्योंकि इसमें आपको पानी भरना है, बाद में वेट होगा फ्रेंड्स गिर जाएगा। और आपको अच्छी तरह से बोन टाइट एल टाइट जो भी आप लगाना चाहो उसमें लगा सकते हो, देख सकते हो मैंने अच्छी तरह से लगाया फ्रेंड, एक बूंद भी यहाँ पर लीकेज नहीं होनी चाहिए। अब यहाँ पर मैंने हीट सिंक और ले लिया है फ्रेंड, इसका क्या काम है मैं लेने वाला हूँ, एक दूसरी हीट सिंक मैंने और ले ली है। तो इन दोनों का फ्रेंड्स वैसे अलग अलग काम है। तो मैं आपको एक चीज़ बता रहा हूँ इसको, जिससे आप इसका कूलिंग एरिया बढ़ा सको। यहाँ पर फ्रेंड्स ये वाटर ब्लॉक है, ये वाटर ब्लॉक काफ़ी कॉस्टली मिलता है। ये मैंने अपने चैनल पर बनाया था सिर्फ बीस रुपये का, सिर्फ ट्वेंटी रुपीज़ का। आप Samar Experiment पर जाके सर्च कर सकते हो। तो फ्रेंड्स ये मैं क्योंकि एल्यूमिनियम का होता है तो यहाँ पर मैं इसे ऊपर लगाऊंगा तो ये एल्यूमिनियम क्या प्रकृति होती है, इसका क्या नेचर होता है कि पूरी बॉडी ठंडी होती है, पूरी बॉडी इसकी ठंड गर्म हो जाती है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं इसे एल डाइट है बोन टाइट अच्छे से चिपका के इसे यहाँ पर peltier module के ऊपर लगा दूंगा, जो कि कूलिंग सरफेस होगी। तो उससे क्या होगा फ्रेंड्स, इसका सरफेस एरिया बढ़ जाएगा कूलिंग का, तो ये अच्छे से कूलिंग कर पाएगी। या अच्छे से फ्रेंड्स ये क्या होगा कि हमारी जो fridge है उसका भी काम कर पाएगी। तो लगभग एक दिन मैंने तो छोड़ दिया है, क्योंकि हमारी जो बोन टाइट एल टाइट होती है वो कम से कम फ्रेंड ट्वेंटी फोर ओवर अच्छे से वो काम करती है सूखने के बाद। तो देख सकते हो तो काफ़ी अच्छे से चिपक चुकी है यहाँ पर और बिल्कुल भी लीकेज नहीं है। अभी मैं आपको दिखा दूंगा कि लीकेज इसके अंदर है या नहीं है, तो मेरे साथ बने रहिए। तो देख सकते हो फ्रेंड्स यहाँ अच्छी तरह से जो हमारा हीट सिंक था वो भी अच्छी तरह से लग गई है। अगर आपके पास बड़ी हीट सिंक हो, लंबी हीट सिंक हो तो और अच्छी बात है। अब दोस्त यहाँ पर आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम आने वाली है। आप देख सकते हो जो हीट सिंक का हमारा फैन है वो नीचे जमीन से बिल्कुल टच हो रहा है, जो कि नहीं होना चाहिए। इस पर लोड पड़ेगा क्योंकि इसमें पानी भी डालेंगे, घड़े का लोड भी है। यहाँ पर फ्रेंड थोड़ा जो साइड में स्पेस खाली है तो यहाँ पर अपना छोटे से पीस ले ले एमडीएफ बोर्ड के। आपके पास कोई भी वुड हो, कोई भी लकड़ी हो, बस आपको उठाना है यहाँ पर इस तरीके से। और हमारा फैन है फ्रेंड्स अब अच्छी तरह से रन कर पाएगा। देखिए यहाँ पर खाली स्पेस हो चुका है, जमीन से टच नहीं है और इतना यहाँ की इतना मजबूत भी नहीं है। जो साइड की जो लेग है फ्रेंड्स ये अच्छी तरह से मजबूत है। तो हमारा जो फैन है या हमारा जो मटका है उसका आसानी से लोड ले पाएंगे। तो क्योंकि ये एक पतले है फ्रेंड, यहाँ पर मैं दो पीस जोड़ लेता हूँ। आपके पास अगर थोड़ी मोटी लकड़ी हो तो उसका आप लगा सकते हो यहाँ पर, जहाँ पर अच्छी तरह से चिपका दूंगा इस तरीके से। यहाँ पर मैं इसे भी इंस्टेंट ग्लू चिपका दूंगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे काफ़ी मजबूत प्लास्टिक होती है। अगर आपको लग रहा है कि मटके का लोड नहीं ले पाएंगे तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। फिर भी अगर आपको लगे तो फ्रेंड्स आप साइड में लकड़ी का टुकड़ा लगा सकते हो। तो देख सकते हो यहाँ पर अच्छी तरह से चिपक चुका है। अब मेरे तो इसकी टेस्टिंग पाते हैं किस तरीके से वर्क करता है, कैसे कैसे ठंडा करता है। तो अब इसकी टेस्टिंग यानी अब इसका video का मेन पार्ट आने वाला है, तो मेरे साथ बने रहिए। तो चलिए फ्रेंड्स मैं इसके अंदर पानी डाल देता हूँ, इससे भी पता लग जाएगी इसमें लीकेज है या नहीं है। तो अपनी अपनी आंखें बंद कर लीजिए दोस्त, क्या पता लीकेज हो, बाद में आपको समर याद तो नहीं चिपकाया किस तरीके से है भाई। तो देख सकते हो फ्रेंड्स, आह मजा आ गया, बिल्कुल भी लीकेज नहीं है। तो मैं आपको और करीब से दिखाता हूँ, आपको थोड़ी चमक दी गई फ्रेंड्स, ये थोड़ी एल जो लगाई थी उसकी चमक है।
तो मैं भी शुरू में थोड़ा हक्का बक्का रहेगा तो भाई कि थोड़ी सी लीकेज ना हो। तो अच्छी तरह से फ्रेंड यहाँ पर हमने चिपका, बिल्कुल भी लीकेज नहीं है और इस पानी से तो काम नहीं चलने वाला एक जग से फिलहाल। तो मैं एक लीटर की बोतल का पानी इसमें और डाल देता हूँ। फ्रेंड्स मेरे पास काफ़ी कंप्लेंट आ रही है, सर आप बहुत ज़्यादा फनी हो, बहुत ज़्यादा हंसाते हो, अब ज़्यादा हो रहा है। तो मुझे भी लगता है मेरे दोस्त कि अब ज़्यादा हो रहा है तो मुझे थोड़ा कम करना चाहिए, क्योंकि कहने से तो समर गधे पर नहीं चढ़ने वाला। तो फ्रेंड्स आप मुझे थोड़ा वक्त दीजिए, जितना हेरा फेरी में परेश रावल ने मांगा था उतना वक्त तो दीजिए, तीस चालीस साल कम से कम। तो चलिए अपने टॉपिक पर चलते हैं। जो सेंसर की बीट है फ्रेंड्स वो मैंने सीधा घड़े के पानी में डाल दिया है और अभी बत्तीस पॉइंट सात डिग्री सेल्सियस अभी आपको टेम्परेचर दिखा रहा है। तो देखिए पानी का जो नॉर्मल टेम्परेचर है वो थर्टी पॉइंट फोर डिग्री सेल्सियस है। अब मैं इसमें वायर लगाता हूँ सीधा जो कि सप्लाई है। तो फ्रेंड्स मैंने आपको बताया था कम से कम पाँच एम्पियर की सप्लाई आपको यूज़ करनी है, उससे कम में काम नहीं चलने वाला। तो यहाँ पर मैं ट्वेंटी एम्पियर बारह वोल्ट की सप्लाई यूज़ कर रहा हूँ। आपको कम से कम बारह वोल्ट आपको पाँच एम्पियर सप्लाई तो यूज़ करनी है बेटर रिजल्ट के लिए, और उससे अच्छा हो तो फ्रेंड और अच्छी बात है। फिलहाल तो यहाँ पर मैं बीस एम्पियर की सप्लाई यूज़ कर रहा हूँ। तो अब कनेक्शन पर आते हैं। फ्रेंड्स आपको नेगेटिव और पॉजिटिव का ध्यान रखना है कनेक्शन का, वरना ये वर्क बिल्कुल भी नहीं करने वाला, तो और ख़राब भी हो सकता है peltier module. फिलहाल तो फैन तो बिल्कुल भी वर्क नहीं करता अगर आप उल्टे तार लगा देते हो। तो देख सकते हो यहाँ पर अच्छी तरह से वर्क कर रहा है। अभी मैं आपको उठा कर दिखाता हूँ किस तरह से ये फैन चल रहा है, नहीं चल रहा है। तो फ्रेंड्स आप मुझे बताएं कमेंट्स में कि फ़ैन आपको दिख रहा होगा, I hope आपको फ़ैन चलता हुआ दिख रहा होगा। तो दोस्तों थोड़ा जो मैंने आपसे टाइम मांगा है, थोड़ा सा टाइम मांगा है, तीस चालीस साल, इतना तो मुझे सुधरने का टाइम दीजिए, इतना तो मेरा हक बनता है, इतनी मेहनत मैं करता हूँ, तो इतना वक्त तो आप मुझे दे सकते हो। तो फ्रेंड्स आप देखते हो अट्ठाईस पॉइंट नौ डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर इसका हो चुका है। अब मैं थोड़ी वीडियो कट करूँगा, क्योंकि अगर मैं ऐसे आपको लाइव दिखाता हूँ, क्योंकि फ्रेंड्स थोड़ा आधा घंटा तो ये कम से कम लेता ही है टेम्परेचर नॉर्मल आने पर, पानी को अच्छे तरीके से कूल करने में। तो थोड़ा ज़्यादा टाइम पे टाइम लेता है, क्योंकि अभी सिंगल फिलहाल peltier module अगर मैं ज़्यादा लगाता हूँ तो उसमें फ्रेंड जल्दी हो जाएगा। तो छब्बीस पॉइंट जीरो डिग्री सेल्सियस आप देख सकते हो। धीरे धीरे इसका टेम्परेचर कम होने लगेगा, मैं आपको दिखाता रहूँगा तेईस पॉइंट सात डिग्री सेल्सियस, क्योंकि फ्रेंड्स आप जानते हो मैं कोई फेक वीडियो नहीं बनाता, मैं अच्छी तरह से मेहनत करता हूँ, मेहनत विश्वास रखता हूँ। अट्ठारह पॉइंट दो डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर हो चुका है और सत्रह पॉइंट दो। तो फ्रेंड्स आपको इसको टाइम देना होगा। तो देख सकते हो काफ़ी टेम्परेचर लो हो चुका है, इसको कम से कम फ्रेंड्स पौन घंटा ऐसा हो चुका है चलते चलते। आपको बता दूं वीडियो मैंने आपको कट करके दिखाई है, ऐसा नहीं कि फ्रेंड पाँच मिनट में दस मिनट हो जाए, पानी काफ़ी ज़्यादा है। तो कम से कम फ्रेंड्स दो लीटर पानी अप्रोक्स के अंदर है, तो काफ़ी टाइम लगता है, आप देख सकते हो। तो इसकी टिप जो है सेंसर की, थर्मोमीटर सेंसर की टिप में से यहाँ घड़े में से निकाल लूंगा, क्योंकि फ्रेंड इसका यहाँ पर टेम्परेचर अच्छी तरह से डाउन हो चुका और आपको थोड़ा टाइम तो लगेगा फ्रेंड, लेकिन काम हंड्रेड परसेंट करता है। आप देख सकते हो इसका सेंसर का जो टेम्परेचर बढ़ता जा रहा है अब, क्योंकि मैंने टिप निकाल ली है। अब आपको समझ पानी इसमें से कैसे निकालेंगे भाई, तो गिर सकता है। तो फ्रेंड टैप आता है, ट्वेंटी रुपीज़ का मुझे मार्केट से मिला, ये पहले मैं ले आया था। तो जब पाइप फिटिंग होती है आपको ईजिली मिल जाएगा पंद्रह बीस रुपये का, आप इसे लगा सकते हो, जब चाहे इसमें से आप पानी निकाल सकते हो। अब आपको समझ आई तो तूने यहाँ पे fridge बनाया था भाई, ये तो water cooler है। तो मेरे दोस्त बिल्कुल यहाँ पे water cooler भी है, मैंने आपको स्टार्ट में बता दिया था।
और fridge भी है। तो fridge आपको कैसे काम लेना है मैं आपको बता दूंगा। तो फिलहाल आपको यहाँ पर कोई भी लकड़ी का सपोर्ट में लगा देना है, इससे कि फ्रेंड्स गिरे नहीं, क्योंकि अभी आपको लगता है कि थोड़ा इनबैलेंस है ये, यहाँ पर गिर सकता है ये। और यहाँ पे आपका जो peltier module है या heat sink पर आपको लग रही है टूट सकता है, फैन टूट सकता है, तो इसको मजबूती देने के लिए आपको थोड़ा सा कुछ ना कुछ लगा देना है सपोर्ट के लिए। अब बता दो फ्रेंड्स कि fridge का काम कैसे करेगा। यहाँ तक तो इसका water cooler का सिस्टम जो कि काफी अच्छा वर्क कर रहा है। fridge के लिए फ्रेंड्स क्या करना होगा, आपको इसका सारा पानी निकालना होगा। इसके अंदर चार बाय चार सेंटीमीटर, आठ बाय आठ सेंटीमीटर एडजस्ट फैन आता है जो कि इन्वर्टर का फैन होता है। इसके ऊपर आपको ढक्कन बंद कर देना है, उसके अंदर लगा देना है heat sink के साथ, जो कि एल्यूमिनियम की heat sink आती है। मैंने पहले काफ़ी video बना दी है एसी के ऊपर और fridge के ऊपर, तो इस तरह से आपको लगाना है और इसके अंदर लगा देना है नीचे जहाँ पर peltier module है, तो ठंडा हवा इसके अंदर रहेगी। पहले से नेचुरल घड़ा काफ़ी ठंडा होता है, मटका काफ़ी ठंडा होता है, तो काफ़ी अच्छे से कूलिंग होगी। आपको कोई भी इसके अंदर रखोगे फ्रेंड्स तो खराब नहीं होगी, टेम्परेचर काफ़ी डाउन होगा। तो friends I hope आपको video काफ़ी अच्छी लगेगी। video अच्छी लगी तो video लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर प्लीज़ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ऑल पर, और दोस्तों प्लीज़ अपना फीडबैक जोड़ दीजिएगा आपको video कैसे लगी। Thank.